जैसा कि आपने बताया था कि कम्प्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवशकता होती है। क्या आप हमें ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती हैं। बिल्कुल रोहन, चलो हम उप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं। उप्रेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है। ओप्रेटिंग सिस्टम के बिना कम्प्यूटर बेकार है। कई तरह के ओप्रेटिंग सिस्टम उपलब्द होते हैं। ओप्रेटिंग सिस्टम प्रयोक करता वो कम्प्यूटर के मध्य एक माध्यम का कारे करता है। सभी प्रोग्रामों को चलने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवश्यक्ता होती है, परंतो ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू होता है, कंप्यूटर को चालू करते ही ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू हो जाता है, ओप्रेटिंग सिस्टम के मुख्य कारे है यह computer को नियंत्रित करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उपयोग करता वो computer के मध्य पारसपरिक संबंधों को सुगम करता है यह input वो output यंद्रों को नियंत्रित करता है यह computer program के निशपादन को नियंत्रित करता है यह computer की मुख्य memory के प्रयोग को व्यवस्थित रखता है। यह file को व्यवस्थित रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है। Operating System को दो भागों में वर्गिकृत किया जा सकता है। Character User Interface, CUI, Graphical User Interface, GUI एक-एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं। Character User Interface, CUI में किसी तरह के आइकॉन या चित्र नहीं होते हैं। यह cable Lake वा अक्षरों पर चलता है। हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे Rename, CLS, CD, MD और DIR या डारेक्टरी पर कमांड निर्देश देकर कारे कर सकते हैं। CUI का एक उदाहरन है Disk Operating System। Graphical User Interface, GUI की प्रश्ट भूमी चित्रवाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे आइकॉन भी होते हैं। GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows NT, Windows 7 और Ubuntu। GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। सामपत्तिक, मालिकाना, सौफ्ट्वेर और स्वतंत्र या मुक्त सौफ्ट्वेर। मालिकाना सौफ्ट्वेर एक प्रकार का कंप्यूटर सौफ्ट्वेर है जिसकी अनुग्यप्ति, कौपी राइट धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधिन होती है। मालिकाना सौफ्ट्वेर के उप्योग के लिए अनुग्यप्ति की आवश्चक्ता होती है, जो उसकी फीस देने या भुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है। इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है। उप्योग करता इनको न तो परिवर्तित, न साज़ा कर सकता है, ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनर्वित्रित कर सकता है। मालिकाना सौफ्ट्वेर के सामाने उधाहरण हैं, Microsoft, Apple, INC, IBM, Operating System वो Unisus. स्वतंत्र या मुक्त सौफ्ट्वेर वे सौफ्ट्वेर हैं जिनको उप्योग करता इंटरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है। यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहत उपलब्ध होते हैं, जो उप्योग करता को सौफ्ट्वेर परिवर्तित करने, साजा करने और पुनर्वित्रित करने की आजादी देता है। यदे भी परिवर्तन करने के लिए कॉपिराइट अधिकार नहीं दिये गए होते हैं। स्वतंत्र या मुक्त सौफ्ट्वेर के सामान्य उदाहरन हैं, Unix, Linux, Aurora UX और हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए, जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित ओपरेटिंग सिस्टम है। अरे हां, मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है। Microsoft Windows, Microsoft द्वारा विकसित किये गए, एवं बेचे गए ग्राफिकल इंटरफेस ओपरेटिंग सिस्टम की श्रंखला है। अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं, उनमें Microsoft Windows का ओपरेटिंग सिस्टम पूर्वस्थापित होता है। यदि आपके कंप्यूटर में विंडो ओपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सौफ्ट्वेर, प्रमानित सौफ्ट्वेर विक्रेता की यहां से खरीद सकते हैं। इसके अतिरिक्त इस सौफ्ट्वेर को Microsoft की विब साइट से ऑनलाइन भी खरीदा चा सकता है। GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने व उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है। Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं, जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं। यदि आपके कम्प्यूटर का ओप्रेटिंग सिस्टम Windows है, तो कम्प्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क टॉप कहलाती है। स्टार्ट बटन होता है, जिसके जरिये हम कंप्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं, टास्क बार की प्रिष्ट भूमी को वाल पेपर कहते हैं, कंप्यूटर आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है, डेस्क्टॉप दिखने वाली छोटे-छोटे चित्र आइकॉन कहलाते हैं, यह आइकॉन फाइल, प्रोग्राम और फोल्डर के शॉटकट छोटे रास्ते हैं, जिनके जरिये इनमें आसानी से वह जल्दी से पहुँचा जा सकता है, स्क्रीन के सबसे नीचे क्षितिच के समानांतर पट्ट को टास्क बार कहते हैं, टास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरे तरफ कई छोटे-छोटे आइकॉन वह शॉटकट होते हैं, कंप्यूटर पर चल रहे सभी उप्योजन वह प्रोग्राम टास्क बार पर आइकॉन के रूप में दिखते हैं, कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्य प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है। यदि बहुत सारे एप्लिकेशन प्रोग्राम चल रहे हूं और टास्क बार पर सभी आइकॉनों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के आइकॉन एक समूह में आ जाते हैं। स्टार्ट पेटन के द्वारा आप अन्य प्रोग्रामों वो सिस्टम की अन्य उप्योगिताओं का प्रेवक कर सकते हैं। स्टार्ट मेन्यों में मौझूद गंडूल पैनल का उप्योग कम्प्यूटर में विभिन्न हार्डवेर और सॉप्ट्वेर के विन्यासों या को बदलने के लिए किया जाता है. स्टार्ट मेन्यू के help और support मेन्यू का उपयोग windows पर कारे के दोरान आवशक्ता पढ़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है. स्टार्ट मेन्यू की सहायता से आप मात्र एक क्लिक में computer को बंद कर सकते हैं. लोग ओफ या पुनेह चालू कर सकते हैं. निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीख वो समय परिवर्तित कर सकते हैं. पहले टास्क बार पर दाई और दिख रहे तारीख वो समय पर क्लिक करें. तब एक घड़ी वो calendar प्रकट होगा. टास्क बार पर तारीख वो समय पर क्लिक करें. तब समय वो तारीख परिवर्तन लिंक पर क्लिक करें. तद पस्चाद समय वो तारीख परिवर्तन बटन पर क्लिक करें. समय वो तारीख निर्धारित करें. समय वो तारीख परिवर्तन को सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें और समय वतारीख डायलोग कोश्ट पर वापस आएं। परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें समय वतारीख डायलोग कोश्ट को बंद करें। डेस्क्टॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है जिसे आप कम्प्यूटर लॉग उन करने पर देखते हैं। आइकोनों के पीछे दिखने वाले चित्र दृश्य को वाल पेपर अत्वा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी कहते हैं। जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं तो एक चित्र अत्वा लेख की चल चित्र की प्रदर्शित होती है। इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं। डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी परिवर्तित करना। आप अपने कम्प्यूटर के वॉल पेपर अथवा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी आइकोनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृश्ट से बदल सकते हैं। पहला डेस्क्टॉप के खाली स्थान पर माउस का दाया राइट क्लिक बटन दबाए। तत पश्चात सुची के वहक्तिक विकल्प पर क्लिक करें। तत पश्चात डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी लिंक पर क्लिक करें। तत पश्चात चित्र का चैन करें और उसे डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी की नियत करें। अन्त में ''Save'' या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्थनों को सुरक्षित करें. स्क्रीन सेवर नियत करना यदि आप डेस्क्टॉब की स्क्रीन सेवर परिवर्थित करनाचाहते हैं, तो यह प्रक्रिया अपनाए. पहला, डेस्क्टॉप के खाली स्थान पर उस माउस का दाया, राइट क्लिक बटन दबाएं तद पश्चाथ, सुची के वैयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें तद पश्चाथ, डेस्क्टॉप की स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें तब स्क्रीन सेवर का ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक कर सूची से स्क्रीन सेवर चुने तब चार स्क्रीन सेवर चालू करने के लिए वेट कॉम्बो बॉक्स से प्रतिक्षा समय के मिनट निर्धारित करें तत पच्छाद, Preview बटन पर क्लिक कर Screen Saver देखें. तब निरधारित बटन पर क्लिक कर Screen Saver को निरधारित करें. अंत में Save या सुरक्षित बटन दबा कर परिवर्तनों को सुरक्षित करें. अब रोहन यह याद रखें कि एक कम्प्यूटर में ऑप्रेटिंग सिस्टम वो व्यक्तिकत कारिक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को फाइल कहते हैं एक फाइल, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है धेर सारे फाइलों को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक फोल्डर बनाते हैं आप कम्प्यूटर की किसी भी ड्राइव में फाइल या फोल्डर बना सकते हैं फाइल या फोल्डर बनाने के पश्चात आप उसका नाम बदल सकते हैं उसकी प्रदीली भी बना सकते हैं उसे कहीं और पेस्ट कर सकते हैं और उसे आवश्यक्ता अनुसार मिटा भी सकते हैं हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं? आसान है, बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोले तब कम्प्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोर प्रदर्शित करने के लिए कम्प्यूटर पर क्लिक करें तब डी ड्राइव में उपलब्द सामगरी देखने के लिए click D drive पर click करें तब नए फोल्डर बनाने के लिए menu bar में नए फोल्डर पर click करें नए फोल्डर को नाम दे सकते हैं और enter दबाएं आप folder के अंदर भी folder बना सकते हैं जिसे sub folder कहते हैं एक folder का chain करें और उसे खोलें उसमें खाली स्थान पर राइट क्लिक करें, तो पॉप अप मेन्यू प्रकट होगा। उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें और फिर फोल्डर चुनें। एक फोल्डर सुरुजित हो जाएगा। फाइल फोल्डर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरन करें। पहले स्टार्ट पटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कम्प्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोरर प्रदर्शित करने के लिए कम्प्यूटर पर क्लिक करें। तब डी ट्राइव में उप सब फोल्डर या फाइल को आप खोलना चाहते हैं पर डबल क्लिक करें। फाइल या फोल्डर को कैसे सनरक्षित करें या नाम बदलें। जब आप D-Drive में फोल्डर या सब फोल्डर या फाइल बनाते हैं तो स्वच आलत रूप से न्यू फोल्डर या न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के नाम से सनरक्षित हो जाता है। फोल्डर या सब फोल्डर या फाइल का नाम बदलने के लिए उस पर राइट क्लिक करें। नए पॉप अप में नाम परिवर्तित करें, रीनेम चुनें। नया नाम लिखे और एंटर दबाएं। फोल्डर या सब फोल्डर या फाइल का नाम परिवर्तित हो जाएगा। विंडोस ओपरेटिंग सिस्टम में कुछ सहायक सामगरी होती हैं, जो अत्यांत उपयोगी होती हैं। हम इन उपयोगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं। इन उपयोगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्न निर्देशों का पालन करें। पहले स्टार्ट बटन को दबाकर स्टार्ट मेन्यू को खोलें। ततपश्चात माउस से All Program पर चिन्हित करें। उसके बाद Accessories पर क्लिक करें। यहां पर विभिन Accessories की सुची होती है। संबंधित Accessories पर क्लिक करें। पेंट का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्थित करने एवं फोटो देखने के लिए होता है। आप पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट क्षेत्र में चित्रकारी करने अत्वा मुझूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं। आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन्य प्रलेक पर चिपका या पेस्ट कर सकते हैं। हम पेंट का प्रयोग किस प्रकार करें। पेंट का उपयोग करने के लिए सर्व प्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें, तद पश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें, उसके बाद Accessories पर क्लिक करें, यहाँ पर विभेन Accessories की सूची होती है, Accessories पर क्लिक करें और Paint को चुनाव करें, तब Paint Window दिखने लगेगा, आप देखेंगे कि Paint Window चार भागों में विभाजित है, Paint Button, Quick Access Toolbar, Drawing Area, एवं Ribbon, Paint Button के साथ आप कई तरह के कारे कर सकते हैं, Paint Button के विभिन विकल्प हैं, खोलें, Open, नया, New, सनरक्षित करें, Save और चापें, Print, Quick Access Toolbar अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरण जैसे Save, Redo और Undo तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है, Ribbon में दो टैब हुती हैं, Home और View, Home टैब उन उपकरणों को उपलब्द कराता है, जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं, यह क्लिप बोर्ड, ब्रश, टूल, शेप और कलर आधी होते हैं, क्लिप बोर्ड में तीन विकल्प होते हैं, Cut, Copy वपेस्ट, जिन विकल्पों का प्रयोग कर आप पेंट पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं, प्रतिलीपी या प्रतिबिम्ब बना सकते हैं, अथवा चिपका सकते हैं, यह विकल्प एक ही विशे को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है, प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विशेओं को चुनने वसंपादित करने में सहायता करता है, जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट चार्ट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अत्वा गुमाना चाहते हैं. उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है, जिससे आप आकरती बना वसंपादित कर सकते हैं. यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बढ़ा करना. ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है, जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं. आकृतियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकृतियां दे सकते हैं. रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं. दीदी, तुमने यह भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहां मुफ्त ओपरेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध हैं. हाँ रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा कुले स्रोध का अपरेटिंग सिस्टम है. यह सॉप्ट्वेर सबके लिए मुफ्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है. चलो हम इस पर नज़र डालते हैं. Linux, Unix, ओपरेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है, जो Linus Store Walls द्वारा विक्सित किया गया है. Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम की तरह होता है. Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है. उपियोग करता इस सौफ्ट्वेर को विक्सित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारित करने के लिए स्वतंत्र हैं. Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है. फ्री डाउनलोड अथवा वितरन का उपियोग कर. Linux दुनिया भर में करोडों उपियोग करता हूं द्वारा सफलता पूर्वक उपियोग किया जा रहा है. Linux के सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिलकुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है. Linux उपियोग करने का एक वेकल्पिक रास्ता है जो विभिन कंपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है. और जिसमें विभित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रोग्राम जुड़े हैं जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं. एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे Ubuntu कहते हैं, जो Conical Company द्वारा वितरित किया जाता है. अब हमें Ubuntu के बारे में सीखना चाहिए. Ubuntu एक स्वतंत्र मुक्त सौफ्ट्वेर प्लेटफॉर्म है, जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कम्प्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है. Ubuntu में एक Graphical User Interface या GUI होता है, जो इसे Windows अथवा Android जैसे दूसरे प्रचुलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है. Ubuntu के वर्जिन 12.10 Default Desktop वातावरन के रूप में Unity का उप्योग करता है. Unity डेस्टॉप प्रष्ट भूमी और दो बार रखता है, जिसे Menu Bar और Launcher कहते हैं. Menu Bar डेस्टॉप के शीर्ष पर स्थित क्षेतिज पट्टी है. Launcher एक खड़ी पट्टी है, जो Menu Bar के बाई तरफ होती है. Menu Bar में सामाने कारे शामिल होते हैं, जो Ubuntu 12.10 में उप्योग होते हैं, जो Icons Menu Bar के दाहिने तरफ होते हैं, उसे संकेतक क्षेत्र कहते हैं. Keyboard सूचक आपके Keyboard, Layout चुनने और Keyboard प्रात्मिक्ताओं को बदलने की अनुमती देता है. संदेश सूचक में सभी Social Application को शामिल किया जाता है, जो ततकाल Instant Messenger Client, Email Client, Micro Blogging Application और दूसरे समान Application को सम्मिलित रखता है. Network सूचक आपको तार्युक्त अथ्वा तार्मुक्त Network को आसानी से जोड़ने और Network Connection को प्रबंधित करने की अनुमती देता है. ध्वनी सूचक ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उप्योग अपने Music Player और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है. घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और केलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उप्योग करने के लिए आसान तरीका उपलब्द कराता है. यूजर मेन्यू आपको अलग-अलग उप्योग करता हों और ओनलाइन सामगरी और उप्योग करता खातों के बीच परिवर्दन करने की अनुमती देता है. एक सत्र या सेशन सुचक सिस्टम सेटिंग का उप्योग करने, सोफ़्वेर अप्डेट करने, प्रिंटर, डिवाइस को लॉग करने के लिए, सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लॉग आउट होने, कम्प्योटर को पुनह आरंभ करने, या पूरी तरह से बंद करने के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है. एप्लिकेशन मेन्यू एक प्रणाली है जहां किसी एप्लिकेशन में विभिन कारे जैसे परिवर्तन करने देखने आदी को निश्पादित किये जा सकते हैं. अन्य GUI वातावरन के विपरीत, युटिलिटी में आवेदन, मेन मेन्यू, बार के बाईं और स्थित है. एक विश्ष्ट आवेदन को देखने के लिए आप सूचक का प्रयोग करके डेस्क्टॉप के मेन्यू बार पर आवेदन, आइकन के लिए माॉस को स्थानांत्रित कर सकते हैं. यह है desktop के menu bar में खुद को उपर रख कर application को सक्षम करेगा, इसलिए इस application को देखा और इस्तेमाल किया जा सकता है. माउस को menu bar से दूर ले जाने पर, desktop फिर से दिखाई देने लगता है. Utility का वह feature जो application दिखाता है, application के menu केवल जब जरूरत होती है, जब ये netbook और laptop उपयोग करताओं के लिए फायदे मन्द होता है और इसे अधिक मुक्त वर्क स्पेस प्रदान करता है. उर्धवादर पट्टी के icons जो screen के बाई तरफ होते हैं, launcher कहलाते हैं. जब ये launcher चलाया जाता है, तो ये है सक्रिया icons के application को आसान पहुँच प्रदान करता है. launcher में सबसे उपर पहला icon dash कहलाता है, जो एक निरनायक खोज वो मूल तत्व है. एक application को launcher से run करने अथवा पहले से run हो रही application को प्रदर्श्रित करने के लिए application icon पर क्लिक करते हैं. foreground में application अपने icon के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोन के द्वारा संकेतिक किया जाता है. launcher की द्वारा application जोड़ना और हटाना. एक application को जोड़ने के लिए launcher के application icon पर दाहिने क्लिक करके और launcher के lock का chain करके application को run करें. launcher से एक application को हटाने के लिए पहले application icon पर दाहिने क्लिक करें. फिर unlock से launcher का chain करें. Dash 1000 है जिसकी मदद से आप computer पर application वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं. वो उन तक पहुँच सकते हैं डैश का पता लगाने के लिए लॉंचर के सबसे उपर वाले आइकॉन जिस पर अबंटू का प्रतीक चिन बना हो पर क्लिक करें डैश आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी जिसमें सबसे उपर सर्च बार किस साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई एप्लिकेशन फाइल और डाउनलोड का संग्रह भी होगा डैश आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाए खोजने की अनुमती देता है डैश की मुख्य विशेश्टाएं डैश की दो मुख्य विशेश्टाएं है फाइलें वो फोल्डर ढूनना और एप्लिकेशन को ढूनना वर्कस्पेस आपको एप्लिकेशन को एक समूह में करने की अनुमती है जो अव्यवस्था को कम करता है और डैस्टाप नविगेशन में सुधार लाता है मूलभूत रूप से अबंटू में चार वर्कस्पेस होते हैं एक वर्कस्पेस से दूसरे वर्कस्पेस पर जाने के लिए लॉंचर पर वर्कस्पेस स्विचर पर क्लिक करें यह application आपको एक workspace से दूसरे workspace पर जाने की अनुमती देता है. Windows को बंद करना, अधिक्तम करना, नियूनतम करना वो बहाल करना. नियूनतम बटन विंडो को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे launcher में रखा देता है. अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फेला देता है. Windows को बंद करने के लिए, विंडो के उपर बाइकोने पर दिये हुए क्रॉस बटन पर क्लिक करें. विंडो को वर्क्स्पेस पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए माउस के पॉइंट को विंडो के टाइटल बार पर ले जाएं और माउस के बाइब बटन से क्लिक करें तथा बाइब बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खीचें. विंडो का आकार बदलने के लिए माउस पॉइंटर को विंडो सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा, जिसे री साइज आइकॉन कहते हैं. माउस के बाइब बटन से क्लिक करें तथा बाइब बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खीचें. कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं. सीधे लॉंचर के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगाकर उस तक पहुँचना. या सामाने तह उप्योग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वह फोल्डर टूल का प्रयोग करना. गो मेन्यू सामाने तह प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सुची होती है. गो में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और गो को चुने. तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें. यदि आप Home Network स्थापित करते हैं, तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा. होम फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है. यह है उप्योग करता के लॉग इन नाम से मेल खाता है. इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टोलेशन के दोरान अपने आप बन जाते हैं. इसमें डेस्टॉप दस्तावेज, डाउनलोड, म्यूजिक, संगीत, चित्र, पब्लिक, टेंपलिट्स और वीडिय शामिल हैं. नॉटिलस फाइल मैनेजर जैसे विंडो के पास फाइल वो फोल्डरों को खोजने के लिए विंडो एक्स्प्लोरर होता है, उसी प्रकार अबंटू फाइल वो फोल्डरों को खोजने के लिए डिफॉर्ट रूप से नॉटिलस फाइल मैनेजर का प्रयोग करत डिफॉल्ट विंडो में निम्न किशेष्टाएं होती हैं। Menu Bar, Title Bar, Tool Bar, Biapan वर Daya Pan Nautilus Navigate करने के निम्नपद हैं। Folderों के बीच Navigate करने के लिए Nautilus File Manager के Biapan में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें। वापस जाने के लिए Path Bar में Folder के नाम पर क्लिक करें। एक दिखने वाले Folder पर Double Click आपकी उसे Navigate करने में सहायता करेगा। Nautilus के साथ File को खोलने के लिए उसके आइकन पर Double Click करें। अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें और Open With के विकलपों में एक को चुने। Nautilus में एक नया Folder बनाने वा Save करने के लिए पहले File पर क्लिक करें और फिर Create New Folder पर क्लिक करें। उसके बाद बनने वाले Default Folder का नाम, Untitled Folder को इच्छानुसार नाम दें। यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा। File या Folder को Copy करने या प्रतिलिपी बनाने के Steps हैं। पहले Edit पर क्लिक करें, फिर Item पर क्लिक करें, अथवा Right क्लिक करें। और Pop-Up Menu से Copy चुने। अब आप Copy की गई File को इच्छित स्थान पर Paste करें। कई Nautilus Windows का प्रयोग करना, आप निमन प्रकार से कई Nautilus Windows भी खोल सकते हैं। पहले File बनाए, तब New Window पर क्लिक करें। यह नई Window खोलेगा और आपको File या Folder को दो स्थानों से Drag करने की अनुमती देगा। नया टाब खोलने के लिए पहले File पर क्लिक करें। फिर New Tab, File की Browsing के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के उपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी। दूसरा पैन खोलने के लिए View पर क्लिक करें। फिर Extra Pan पर यह आपको Tab या Window के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है। आप Nautilus या Dash का प्रयोग कर File या Folder को खोज सकते हैं। पहले Nautilus में Go, Search for File पर क्लिक करें या Control के साथ F दवाएं। फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें। Dash में सबसे उपर सर्च बार में आप केबल खोज का टर्म टाइप करें। Ubuntu में Libre Office सबसे अधिक लोकप्रिय सुईट है जो डिफॉल्ट रूप से स्थापित होता है। यह भी वैसी ही कारेप्रणाली उपलब्ध कराता है जैसे के Microsoft Word, Excel, PowerPoint सिर्फ इसके की यह एक मुक्त स्वतंत्र सौफ्टवेर है। इन सभी एप्लिकेशनों तक launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है। इसमें निमनगटक शामिल हैं जो दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग नामों से पाए जाते हैं। क्या मुक्त स्वतंत्र सौफ्टवेर के विशे में सीखना मज़िदार नहीं था? चलो, अब हम लोग मज़िदार कतिविधी में भाग लेंगे। तीदी, क्या मुबाइल फोन वर टाबलेट भी कम्प्यूटर की तरह ऑपरेटिंग सिस्टम रखते हैं। हाँ रोहन, आजकर मुबाइल फोन वर टाबलेट भी परसनल कम्प्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम की खूबियां रखते हैं। साथ ही साथ अन्य खूबियां जैसे टच स्क्रीन, सेलूलर, ब्लूटूथ, वाइफ़ाइ, जीपियस मुबाइल, नेविगेशन क्यामरा, वीडियो क्यामरा, स्पीच रिकोगनेशन, आवाज रिकॉर्डर, म्यूजिक प्लेयर व अन्य विशेशताएं। अधिकांश मुबाइल फोनों में एंड्रॉइड, विंडोज अथवा सिंबियन ओपरेटिंग सिस्टम होता है। हाँ, बिल्कुल, चलो यहां से शुरू करते हैं कि एक मुबाइल फोन में विभिन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले यह सीखते हैं कि मुबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं। कॉल करने के लिए की पैड पर फोन नमबर टाइप करें। यदि आपके पास स्मार्ट फोन है तो होम स्क्रीन पर फोन आइकन पर जाएं और उस पर टैप दें। आप स्क्रीन पर नमबर पैट देखेंगे, जिस नमबर पर आप बात करना चाहते हैं, उसे टाइप करें, उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएं, स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें, स्क्रीन तरशायगी कि नमबर डायल हो रहा है, कि कनेक्ट हो रहा है, इस तरह आप कॉल कर सकते हैं, कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं, अथवा लाल बटन पर टैप दें, अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें, अथवा निरस्त कैसे करें, जब आपके फोन की घंटी बजे, तो उत्तर देने के लिए ह दाएं से बाएं स्वाइप करें हम पिछले मिलाए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं? आसान है पहले होम स्क्रीन पर बाएं तरफ के हरे बटन को दबाएं यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा स्मार्टफोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा उसके पश्चाद नमबर चुने और हरा बटन दबाएं इसी तरह स्मार्टफोन होने पर नमबर पर टैप दें नमबर की डायल होने लगेगा। आप call इतिहास इस तरह देख सकते हैं। पहले, standby mode में menu दबाएं। smartphone होने पर phone icon पर tap दें। तब call register या call इतिहास या call log चुने। उसके बाद यह प्राप्त call, छूटी call, डायल की गई call के तीन टाब दिखाएगा। फिर जिस टाब को आप देखना चाहते हैं, उस पर click करें। यह आपको call की सूची, समय, वतिति के साथ दिखाएगा। smartphone होने पर सभी call एक ही सूची में दिखेंगी। हरा तीर प्राप्त call, नीला तीर डायल की गई call, वललाल तीर जूटी call, दर्शाता है। आप नंबर पर call कर सकते हैं, नंबर को संपर्क बुक में सुरक्षित कर सकते हैं या उस पर संदेश भेज सकते हैं। फोन में ध्वनी का स्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं। सबसे पहले फोन की मुख्य स्क्रीन में menu बटन दबाएं। फिर विकल्प menu में सेटिंग पर क्लिक करें। उसके बाद सेटिंग menu में sound या audio विकल्प चुने। उसके बाद sound menu में volume विकल्प ढूंडें। रिंगर या ringtone में volume कंट्रोल पाए जाते हैं। अंत में speaker विकल्प पर चुने, वह keypad को उपर नीचे कर volume level सेट करें। आपके smartphone में आवाज नियंतृत करने वाले बटन बाहर होते हैं। मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रबलता नियंतृत की जाती है। मैं अपने मित्र का phone number वह अमित का नाम शामिल करना चाहता हूं। मैं कैसे कर सकता हूं। आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते हैं। जब phone standby mode में हो तो menu दबाएं। स्मार्ट फोन होने पर phone icon पर टाप दें। तब menu विकल्प में अपने phone की phone book पर जाएं। यह home screen पर phone के एक चित्र अत्वा शब्द phone, phone book या संपर्क से दिखाई गई होगी। अब उपलब्ध विकल्पों में new contact का चैन करें। पहले जिस संपर्क को आप जोड़ना चाहते हैं उसका number area code स्क्रीन पर दिखने वाले form पर भरें। smartphone में number pad वांक टाइप करें, add to contact पर टाप दें और तब create new contact पर और तब form में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला वांतिम नाम लिखें। तब उसे संरक्षित करने के लिए save या add to contact दबाएं। टाप देना सुनिश्चित करें। अब नया संपर्क अपने mobile में जुड़ जाएगा। फोन में पहले से ही संरक्षित संपर्क के विबरण में edit करने के लिए संपर्क का नाम चुने। एडिट का चैन करें। टाप दें। सही विबरण टाइप करें। और फिर save का चैन करें। टाप दे। अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं। पहले standby mode में menu दबाएं। तब संदेश सेवा, फिर लिखित संदेश, फिर संदेश बनाएं का चैन करें। एक स्मार्टफोन में home screen पर messaging आइकन टूंडें। उस पर टाप दें। आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी। संदेश बनाएं, संदेश लिखें को चुनें। स्मार्टफोन में right message आइकन पर टाप करें। टेक्स्ट बॉक्स में संदेश लिखें। चित्र या कुछ अन्य जोडने के लिए विकल्प का चैन करें। फिर insert object दबाएं। स्क्रॉल कर नीचे वांचत पिक्चर या object आएं विउ फिर insert दबाएं। नियत स्थान पर प्राप्त करता का नंबर लिखें अत्वा यदि आप सुरक्षित किये हुए किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं तो फोन बुक पर क्लिक करें। संपर्क का चैन कर ओके पर क्लिक करें। स्मार्ट फोन में प्राप्त करता क नाम के कुछ अक्षर टू कॉलम में लिखें। आप देखेंगे कि कॉंटाक्ट बुक से नामों की सूची प्रकट होगी। वांचत नाम पर टाप दें। भेजने के लिए भेजें पर क्लिक करें या टाप दें। प्राप्त करता को मेसेज भेज दिया जाएगा। मुख्य स्क्रीन में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे। आप स्क्रीन पर एक बॉक्स में एक मेसेज रिसीवड लिखा हुआ देखेंगे। नय संदेश को देखने के लिए शो दबाएं। संदेश पढ़ें। दीदी, क्या हम मुबाइल फोन के दुआरा इं क्या चाहिए होगा? यदि आपका नहीं है तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा के इंदर से बात करनी चाहिए। आप अपने स्मार्टपून पर मुबाइल इंटरनेट सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं। पहले अपने स्मार्टपून के सेटिंग मेन्यू पर नविगेट करें। स् सेटिंग मेन्यू में आपको वारलेस वर नेटवर्क सेटिंग्स खोजनी होगी। ज्यादतर उपकरनों में मोर या मोर सेटिंग्स बटन जो भी उपलब्द हो उस पर क्लेक करें। जब वारलेस और नेटवर्क सेटिंग हो जाती हैं तो आप इंटरनेट, वाइफाई या मोबाइल नेटवर्क के माध्यम से जोड सकते हैं वाइफाई से जुडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले सेटिंग विकल्प से अत्वा नोटिफिकेशन मेन्यू में वाइफाई बटन को क्लिक करके वाइफाई विकल्प को चालू करें तब आपको उपलब्द इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपने वाइफाई नेटवर्क पहले से ही सेव कर रखा है तो यह आटोमेटिक ही जुड जाएगा अन्य था आपको वाइफाई नेटवर्क जिसे आप जोड़ना चाहते हैं चुनना होगा यदि पासवर्ट की आविशक्ता हो तो उसे इंटर करें और कनेक्ट पर क्लिक करें इंटरनेट का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें इंटरनेट के लिए Mobile Network जोड़ना पहले Wireless व नेटवर्क विकल्ट में अधिक सेटिंग या More सेटिंग विकल्ट पर जाएं तब Mobile Network पर क्लिक करें वहां आपको Mobile Data चेक बॉक्स को चेक करना होगा अब इंटरनेट तक पहुँशने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें कीपैड आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से इंटरनेट का उपयोग कर सकता है पहले मेन्यों में जाएं फिर इंटरनेट चुनें तब या तो होम पेज का चैन करें अन्यथा होम स्क्रीन में शूने को कुछ ख्षण के लिए दबा कर रखें उसके पश्चात वेब इड्रेस इंटर करें और गो टू इड्रेस का चैन करें तब इड्रेस इंटर करें और ठीक है का चैन करें वेब खोजने के लिए यदि आप पहली बार सर्च कर रहे हूं तो सर्च का चैन करें और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें. और सर्च का चैन करें. मेरी मोबाइल में रेडियो है. मैं उसे कैसे सुन सकता हूँ? रेडियो सुनने के लिए पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यो दबाएं तब मीडिया और फिर रेडियो पर जाएं स्मार्ट फोन हुने पर मेन्यो में रेडियो आइकॉन पर टाप दें फिर फोन को संगत हेंड़ से जोड़ें यह एक एंटीना की तरह कारे करता है उसके बाद आटोमेटिक अथवा मैन्योल ट्यूनिंग विकल्प का चैन करके जो रेडियो चानल आप सुनना चाहते हैं का चैन करें चैनल सेव करें का विकल्प चुन चैनल सुरक्षित करें तब उपर नीचे स्क्रॉल कर पॉल्यूम सेट करें रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का चैन करें टैप दें मुझे यह भी बताने दें कि मोबाइल फोन पर गाना कैसे बजाते हैं पहले स्टैंडबाइ मोड में मेन्यू दबाए तब फोन में उपलब्द एप्लिकेशन को देखने के लिए मल्टि मीडिया मेन्यू खोले म्यूजिक एप्लिकेशन, मीडिया या गैलरी के रूप में दर्शाया गया हो सकता है तब म्यूजिक या साउंड का चैन करें स्मार्ट फोन होने पर मेन्यू में रेडियो आइकोन पर टाप दें अपने मीडिया प्लेयर पर उपलब्द गाने ब्राउस करें वो उन में से अपनी डिवाइस पर बजाने के लिए एक का चैन कर बजाएं गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए प्ले, पॉस प्ले को डबाएं, टाप दें एक ही बटन प्ले और पॉस के लिए कारे करता है म्यूजिक प्लेयर से निकलने के लिए बाहिं तरफ के लाल बटन को दबाएं स्मार्ट फोन में पॉस बटन टाप दें आपको अपने फोन पर गाने स्टोर करने के लिए मेमरी कार्ड की आविशकता होगी अब यहां कुछ तरीके हैं कि मुबाइल फोन से फोटो कैसे लें पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यू दबाएं तब मीडिया चुने और फिर कैमरा चुने स्मार्ट फोन होने पर कैमरा आइकॉन ढूंड कर उस पर टाप दें तब डिस्प्ले स्क्रीन को व्यू फाउंडर की तरह प्रयोग करें उपर नीचे खिसका कर जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं स्मार्ट फोन में अपनी उगलियों की चुटकी को फैला कर अथवा सिकोड कर स्क्रीन को फैला कर डिस्प्ले का आकार बड़ा वचोटा कर सकते हैं फोटो लेने के लिए सिलेक्ट या हां बटन का चैन करें स्मार्ट फोन में कैमरा आइकॉन ढूंड कर उस पर टाप कर फोटो कीजिए सेव बटन को दबा कर फोटो सेव करें स्मार्ट फोन में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वैम ही सेव हो जाती है यह कुछ तरीके हैं जिससे वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकता है मैनियो में जा कर फोटो और फिर वीडियो क्यामरे का चैन करें स्मार्ट फोन होने पर कैमरा आइकॉन पर टाप दें तब स्क्रीन के प्रदर्शन को व्यू फाउंडर की तरह प्रयोग करें जूम इन और जूम आउट करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें स्मार्ट फोन में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अधवस सिकोड कर से स्क्रीन पर प्रदर्शन क्षेतर का आकार पदल सकते हैं रिकॉर्डिंग चालू करने के लिए रिकॉर्ड को चुने स्मार्ट फोन में होने पर स्क्रीन पर मौजूद छोटे लाल आईकॉन पर टाप दें रिकॉर्डिंग को रोकने के लिए स्टॉप दबाएं स्मार्ट फोन में होने पर लाल आईकॉन पर फिर से टाप दें सनरक्षित करें बटन को दबा कर फोटो सुरक्षित करें स्मार्ट फोन में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वैम ही सनरक्षित हो जाती है मोबाइल फोन वा स्मार्ट फोन तीवर गणना के लिए उप्योगी है यह कैसे संभव है? कैलकुलेटर के द्वारा कैलकुलेटर प्रयोग करने के तरीके है पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यू दबाएं तब और्गिनाइजर और फिर कैलकुलेटर का चैन करें स्मार्ट फोन होने पर में कैलकुलेटर आइकॉन मेन्यू में ढूंडे और उस पर टाप दें फोन के नंबर पैड का प्रयोग कर नंबर लिखें फिर जोडने, घटाने, गुणा करने वभाग फंक्शन का चैन करें फिर दूसरा अंक लिखें उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ह दबाएं या टाप दें धन्यवाद दीदी आपके कारण मुझे मोबाईल फोनों के बारे में इतनी जानकारी प्राप तुई मुझे टाबलेट में में दिल्चस्पी है किया आप उनके बारे में जानती है हाँ बिल्कुल रोहन, चलो हम टाबलेट के बारे में जानते है टाबलेट कम्प्यूटर के छोटे, हलके और अधिक प्रवंधनिय रूप है फेतार रहित वल ले जाने योगे यंत्र हैं जिनमें सुचनाओं तक पहुँशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरह प्रयोग होता है टाबलेट में वह ओप्रेटिंग सिस्टम होते हैं जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जी यू आई उपलब्ध कराते हैं और एप्लिकेशनों को चला सकते हैं टाबलेट के सुपरसेद ओप्रेटिंग सिस्टम हैं एंड्रॉइट, विंडोज व आई ओएस टाबलेट मुख्यता दो भागों में पांटे चा सकते हैं फोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना टाबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है उसमें सिम कार्ड के लिए खांचा बना होता है आपको call करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा संदेश भीजने वप्राप्त करने के लिए एक SIM card तथा किसी mobile network का connection की आवशक्ता होगी टाबलेट जिसमें call सुविधा नहीं होती है उसमें SIM card के लिए slot नहीं होगा लेकिन उसमें अन्य सभी विशेश्टाएं समान होती हैं तब भी आप इंटरनेट के प्रेयोग से call करने में समर्थ होंगे चलो अब हम टाबलेट की कुछ विशेश्टाओं के बारे में जानते हैं अधिकता टाबलेट निम्न उदेश्यों के लिए प्रेयोग होते हैं इमेल भेजने वप्राप्त करने के लिए, म्यूजिक फोटो वब वीडियो अन्य से साजह करने के लिए निम्न तरीके से टाबलेट पर म्यूजिक सुना जा सकता है सर्वप्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं तब म्यूजिक पर टाप देकर पार्ष या बैग्राउंड संगीत इंटरफेस को एंटर करें अब आपको म्यूजिक फाइल सुची को हाल ही में अल्बम कलाकार, गीत, प्लेलिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकृत कर सकते हैं फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी इसके बाद आप प्ले, आड़ टू प्ले लिस्ट, शॉप फॉर आर्टिस्ट, डिलीट या सर्च विकल्पों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं तब प्ले पर टाप देकर पार्श्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें निम्न तरीके से टाबलेट में फोटो खीची जा सकती है सर्व प्रतम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब फोटो मोड चुन्ने इच्छित फोटो मोड पर टाप दें कैमरे को विशे की और केंद्रित करें आटो फोकस को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को छुएं और दबाई रखें फोटो लेने के लिए उंगली उठाएं टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब वीडियो मोड चुनने के लिए फोटो मोड में पसंद किये हुए आइकॉन पर टाप दें कैमरे को विशे की ओर केंदरित करें टाप देकर रिकॉर्डिंग शुरू करें रिकॉर्डिंग बंद करने के लिए टाप दें. फोटो वर रिकॉर्ड के गए वीडियो मिटाने के स्टेप्स हैं. जिस फोटो या वीडियो को आप मिटाना चाहते हैं, इसे खोजें. ट्रैश आइकॉन दिखाई दिये जाने के लिए स्क्रीन पर टाप दें. फोटो या वीडियो को मिटाने के लिए इस पर टाप दें. आप फोटो और वीडियो इस तरह देख सकते हैं. पहले एल्बम ढूंड कर उस पर टाप दें. फिर जिस फोटो या वीडियो को देखना चाहते हैं, उस पर टाप दें. आगे की फोटो देखने के लिए बाई और धके लें तथा पीछे की फोटो या वीडियो देखने के लिए दाई और धके लें वीडियो देखने के लिए निम्न का अनुसरन करें मैनि उसे पिच्चर अथवा अल्बम टाप खोलें अब Grid View अत्वा List View का प्रयोग कर जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उसे खोलें. जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उस पर टैप दें. यदि प्लेबैक नियंतरन प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें. वीडियो को रोकने या चलाने के लिए Pause या Restart पर टैप दें. वीडियो पीछे करना अत्वा तेजी से आगे बढ़ाने के पद हैं. जब वीडियो चलने के दौरान प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें. इसके बाद वीडियो को तेजी से आगे ले जाने के प्रोग्रेस बार मार्कर को दाई और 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 पीछे ले जाने के लिए बाई और खीचें. टाबलेट में इबुक पढ़ने के लिए पहले टाबलेट में इंस्टॉल किये हुए डिफॉल्ट बुक रीडर पर जाएं. फिर बुक रीडर आइकॉन पर टैप दें. उसके बेजो, प्राप्ट कर सकते हैं? हाँ रोहन, टाबलेट पर इंस्टॉल किये हुए विशिष्ट एप्लिकेशनों का प्रयोग करके लगभग सभी पॉप अप या IMAP इमेल पतों का उप्योग इमेल भेजने वा प्राप्ट करने के लिए कर सकते हैं. चलिए, हम आपको टाब पर एक शेतिश बार होगा. जिस एमेल सर्विस प्रदाता का उप्योग करना चाहते हों, उसका URL एंटर करें. उदाहरन के लिए www.gmail.com. अब दिये गए स्थान पर यूजरनेम वा पासवर्ट डालें. वा साइन इन पर टाप दें. यहां इस प्रष्ट पर कम्पोज या र इंटर करें. बीच के खाली स्थान में संदेश एंटर करें. तत पर शाथ सेंड आइकॉन पर टाप दें. प्राप्त इमेल को पढ़ने के लिए पहले जब आपको कोई इमेल प्राप्त होगी तो स्क्रीन पर सबसे उपर एक लिफाफा बन कर आएगा. आइकॉन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएं. यथा क्रम मेन्यू में इमेल भेजने वाले के आइकन पर जाएं. अब आइकॉन पर टाप दें. स्क्रीन पर आपका मेल इन बॉक्स खुल जाएगा. इमेल पर टाप दें और उसे पढ़ें. हम किसी फाइल को टाबलेट पर कैसे चू करें. फाइल मैनेजर का प्रयोग करके होम स्क्रीन पर फाइल मैनेजर या फाइल ब्राउजर आप ढूंडें. उस पर टाप दें. यह सबसे उपर माई फाइल दिखाएगा. सूची से बांचित फाइल या फोल्डर को ढूंडें. उसे खोलने के लिए उस पर टाप स्क्रीन पर मेगनिफाइंग ग्लास की तरह दिखने वाले सर्च आइकॉन को ढूंडें, उस पर टैप दें, जिससे एक नई विंडो क्रकट होगी, आप देखेंगे कि उस पर एक शैतिच टैप में सर्च लिखा होगा, उसमें जो सूचना आप ढूंडना चाहते हैं, उसके पहचान शब्द लिखें, उनलाइन सर्च का परिनाम स्क्रीन पर आजाएगा, इसको खोलने के लिए वांचित पर टैप दें, हम टाबलेट से संदेश कैसे बेच शकते हैं? टाबलेट से संदेश भेजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें, होम स्क्रीन पर मेसेजि आइकॉन ढूंडें, मेसेजिंग आइकॉन पर टैप देने पर आप प्राप्त संदेशों की सूची देखेंगे, राइट न्यू आइकॉन खोजें, जो की स्क्रीन पर एक लिफाफे के साथ जमा के चिन अत्वा पैंसिल के साथ जमा के चिन द्वारा प्रदर्शित किया ग जाएगा, राइट मेसेज पर टैप दे और अपना संदेश लिखना प्राप्त करें, संबंदित आइकॉन पर टैप दे, आप फाइल, दस्तावेस, फोटो या म्यूजिक फाइल अपने संदेश के साथ जोड सकते हैं, सेन आइकॉन पर टैप दे, आपका संदेश बेज दि लिखाई देगा, अत्वा, होम स्क्रीन के मेसेजिंग आइकॉन पर एक अंक लिखा पाएंगे, जो की प्राप्त नए संदेशों की संख्या दर्शा रहा होगा, उस पर टैप दे, यह मेसेजिंग विंडो खोलेगा, जिसमें प्राप्त हुए संदेशों की सूची होगी, जो संदेश आप पढ़ना चाहते हों, उस पर टैप दे, हम टाबलेट के द्वारा इंटरेट कैसे चला सकते हैं? बिलकुल, मोबाइल के ही तरह टाबलेट के द्वारा इंटरेट दो तरह से चला सकते हैं, पहला वाइफाई से जोड़ कर टाबलेट वाइफाई निम्न नेटवर्कों के सूची दिखाई देगी, आपको वाइफाई नेटवर्क चुनना होगा, जिससे आप जुनना चाहते हैं, यदि पासवर्ड की आवशिक्ता हो, तो पासवर्ड डालें और कनेक्ट पर क्लिक करें, इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग कर इंटरनेट आप टेबलेट को मोबाइल नेटवर्क के द्वारा भी इंटरनेट से जोड सकते हैं, इसका तरीका यह है, पहले यह सुनिश्चित करें कि आपके टेबलेट में मोबाइल नेटवर्क वाला सिम कार्ड है, तब टेबलेट के द्वारा इंटरनेट से जोडें, आप जब मोबाइल नेटवर्क बटन पर क्लिक करें जहां आपको मोबाइल राटा चेक बॉक्स को चेक करना होगा एक बार क्लिक किये जाने के पच्चाथ आपका टाबलेट मोबाइल नेटवर्क प्राप्त करना शुरू कर देगा इंटरनेट चलाने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग करें दीदी, आपने का था कि कुछ टाबलेट फोन की तरह भी प्रयोग किये जा सकते हैं हम यह कैसे कर सकते हैं? जब आपका टाबलेट बंद हो तो आपको उसके SIM कार्ट स्लोट में वैदे GSM SIM कार्ट डालना होगा चलो हम देखते हैं कि टाबलेट से फोन कॉल कैसे कर सकते हैं होम स्क्रीन पर रिसीवर आइकॉन पर टाप दे आप जो फोन करना चाहते हैं उसके नमरों को दबाए रिसीवर आइकॉन पर टाप दे उसके बाद जब आहे जुड़ जाएगा तो आप बात कर सकते हैं यदि आप संपर्क पुस्तिका अत्वा संपर्क सूची से किसी को फोन करना चाहते हैं तो निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले अपने टाबलेट की फोन बुक अथवा संपर्क सुची में जाएं। फिर उस नाम को खोजें जिससे आप बात करना चाहते हैं। उसके बाद जिसको संपर्क करना है, उसके नाम पर टाप दें। फिर जिससे संपर्क करना है उसके नंबर पर टाप दें फिर संपर्क जुड़ने पर बात करें चलो मैं तुम्हें टाबलेट की अन्य विशेश्टाओं के बारे में बताऊं सच में? रोहन टाबलेट में कई भाशाएं संचित होती हैं आप टाबलेट को जिस भाशा में चलाना चाहते हैं उस भाशा का चैन कर सकते हैं चलो अब हम टाबलेट में भाशा नियत करना सीखें पहले एप्लिकेशन मेन्यू में सेटिंग पर टाप दें और सूची में से भाशा वो एंटर करें का चैन करें, फिर भाशा पर टैप दें और आप भाशाओं की सुची देखेंगे, उसके बाद वांचित भाशा पर टैप दें और वह भाशा तुरंत ही सेट हो जाएगी, यही पर आप कीबूर्ड की भी वह भाशा चुन सकते हैं, जिसे आप इंपुट करते समय स्क्रीन पर देखना चाहते हैं, तिथी वह समय नियत करने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें, एप्लिकेशन मेन्यू में सेटिंग पर टैप दें और सुची में से तिथी वह समय का चैन करें, ओटोमेटिक को चुने जिससे तिथी वह समय स्वतह नेटवर्क का प्रयोग करते हु हाँ बिल्कुल, एप्लिकेशन या एप टाबलेट की मुखे विशेशताएं होती हैं, जो आपके सेवाएं प्राप्त करने के रास्ते और भी आसान बना सकती हैं, टाबलेट में नए एप्लिकेशनों को पाने के तरीके, पहले टाबलेट के मेन्यू विकल्प में जाएं, और फिर मेनियू में प्ले स्टोर विकल्प पर टाफ दें, यदी शुल्क रहित एप्लिकेशन हैं तो आप केवल इंस्टॉल बटन पर टाफ दें, और आपका टाबलेट सिवाठा एप्लिकेशन को डाउनलोड, वो इंस्टॉल कर देगा। यदि एप का मूले है तो आप एक क्रे करें का बटन देखेंगे, जिसको दबाते ही एक पॉप अप पॉक्स खुलेगा, जिसमें यह सवाल हुगा कि क्या आप एप खरीदना चाहते हैं, हां का विकल्प चुनकर जिसकी पुष्टी किये जाने पर आपको debit card या credit card की जानकारी वबुक्तान का विवरण भरना होगा, फिर application को install करने के लिए स्क्रीन पर आने वाले निर्देशों का पालन करना होगा अभी के लिए इतना ही रोहन, क्या mobile phone वट टाबलेट के विशे में जानना मज़िदार नहीं था क्या? हाँ, बिल्कुत हदीदी, बहुत सा धन्यवाद, अब मैं mobile phone वट टाबलेट के विशे में बहुत जान गया हूँ यह कोई समस्या नहीं है, अब हम लोग मज़ेदार गतिविधी में भाग लेते हैं